प्रोफेसर डेक्टर फेमिदा हुसेन उन्ना दा मकाले दा उन्वा ने हिंद को पंजाबी स्राइकी सिंधी हिक को तैजीब दे रंग मैं गंदारा हिंद को बोट की मश्कूर हूँ कि उन्होंने मुझे ये मौका फराम किया मेरी मादरी जबान सिंधी है और ये हिंद को से इतनी मुमासलत रखती है कि मुझे इस कॉन्फरेंस में पढ़े गए मकाले लव्स पर लव्स अखर बाखर समझ में आ रहे हैं जिससे ये साबित होता है कि सिंधी और हिंद को sister languages हैं इसी हवाले से मेरे मकाले का उन्वान है सिंधी सराइकी पंजाबी और हिंद को एक जाइजा बरे सगीर पाक और हिंद जमाने कदीम में भी दो एकाईओं में तक्सीम किया जाता था एक एकाई थी सिंध और दूसरी हिंद और जब मैं सिंध कहती हूँ तो मेरी मुराद कदीम वादी सिंध है जिसकी सराइद कश्मीर से लेकर इंतहाई जनूब में साहल समंदर तक केटी बंदर तक फैली हुई थी जो के कमोबेश मौजुदा पाकिस्तान का खिता है इस वादी की अजीम और शांदार तैजीब के आसार हडपा, मौजोदड़ो, टैकसिला या भंबोर में देखे जा सकते हैं जो इस बात की गवाई देते हैं कि यहां के लोग कितने तैजीब याफता थे जिनकी जबान लिखी पड़ी जाती थी और यही वादी सिंध है जिसके दरियाओं की वुस्सत और पहलाओ को देखकर रगवेद में उसे सब्ता सिंदू, यानि साथ समंदर का नाम दिया गया था जिसका तलफ़ एरानियों ने हब्ता हिंदू कर दिया था यहाँ पर मैं डॉक्टर अख्तर आवान से थोड़ा सा अखिलाफ करती हूँ अविस्ता और वेद, यह ईस्वी संसे एक डेड़ हजार साल पुरान हैं जबके दरियाओं सिंद और उसकी वादी से भी कदीम है दरियाओं सिंद और उसकी वादी ज्यादा कदीम है और यह वेद तो इस दरिया के किनारों पर बैटकर लिखे गए थे कदीम पार्सी जबान में सीन को हे में तबदील किया जाता है हे को सीन में कहीं भी तबदील नहीं किया गया इसलिए सिंदू को हिंदू कर दिया गया और सब्ता को हप्ता जो के जदीद फारसी में हफ्त यानि वही साथ है इसी निस्बत से इस खिते को सिंध और हिंद के नाम मिले जो कि बाद के किसी दोर में दो मुक्तलिफ खितों दो मुक्तलिफ एकाईईों के लिए मकसूस हो गए यूनानियों ने इन अलफाज को मजीद बिगारा इस स्लसले में मैं अपना जो ख्याल है वो नहीं पढ़ती हूँ इसलिए के डॉक्ष साब ने इस हवाले से भी बता दिया कि हिंद को किस तरह इंड में तब्दिल कर दिया गया था अगर हम इस बात को मानते हैं कि हमें ये भी मानना पड़ेगा कि लवज हिंदू का मजभ या जबान से कोई तालुक नहीं ये महज यहां के रहने वालों के लिए मकसूस होगा जिसको बाद में यहां के मजभ के लिए भी इस्तेमाल किया जाने लगा ये पॉइंट मैंने इसलिए लिखा है कि मैंने जब हिंद को की तारीख के बारे में पढ़ना शुरू किया तो एग जगा मुझे ये लिखा हुआ मिला कि हिंद को हिंदू की जबान थी तो इस वज़ा से मैंने इसको वाज़ करना चाहा कि इसका मज़भ से कोई तालुक नहीं है इसी मफरूजे के तेहत हम ये भी कह सकते हैं कि लवज हिंद को भी सिंद को की मुख्तलिफ सूरत है और उसका इसके बोलने वालों के मजभ से कोई तालुक नहीं ना जमाने कदीम में ना जमाने जदीद में वैसे भी जबानों का मजाहर से कोई तालुक नहीं होता सिंदी बोलने वाले हिंदू भी होते हैं, मुसल्मान भी पंजाबी बोलने वाले सिक भी होते हैं, मुसल्मान भी यहां तक कि कुरान करीम की जबान या अरबी बोलने वाले ईसाई भी हो सकते हैं जैसे लबनान में आए इसलाम की आमज़ से पहले इस पूरे खिते में बुद्ध मजभ की भी पैर भी होती रही है यहां हिंदू भी रहते रहें जिनकी अक्सरियत ने जब इसलाम कबोल किया मगर उसके बाद भी यहां एक से ज्यादा मजायब के लोग रहते रहें और सूफियों ने उन में रवादारी और इंसानित के अगदार की रवाध डाली है पाकिस्तान बनने के बाद ज्यादा तर हिंदू तो चले गए और मुसल्मानों की अक्सरियत काइम हो गई इन तमाम लोगों ने वादिय सिंध की तैजी में बोली जाने वाली अपनी जबान के मुक्तलिफ लहजों को अख्यार किये रखा और मुक्तलिफ अद्वार में हमला आवर कौमों नकल मकाने करके आने वाली नसलों की जबानों के असराद कबूल किये और यूं यह लहजे मुक्तलिफ होते गए मगर उनकी बन्यादी साफ में कोई बहुत बड़ी तबदीली नहीं आई अगर हम अपनी जबानों सिंदी, सराइकी, पंजाबी और हिंको और उनके लहजों को इस तनाजर में देखे तो उनकी आपस में अजाजत या रिश्टेदारी साफ नजर आएगी आज मैं मुक्तसरन इस पहलू पर रोशनी डालूंगी वादियसिंद की तैजिएक कि कदामत को देखते हुएं हमकमसकम ये दावा जरूर कर सकते हैं कि जतने कदीम इस वादी की तैजीब वो तमदन है और इतनी ही कदीम यहां की दुबाने होंगी हिंद को से पंजाबी फिर सिरायकी और सिंधी के खितों तक सफर करके देखिए दर्याय सिंध के किनारों पर बुली जाने वाली ये जबाने और उनके तमाम लहजे बतद्रीज एक से दूसरे में तब्दील और जम होते हुए दिखाई देते हैं मगربी जाने बोले जाने वाले लहंदा के लहजे कश्मीरी से सिराइकी तक और बहुत हद तक सिंदी से मुमासलत रखते हैं यही वज़ा है कि मशोर अंग्रेज माहर लिसानिया सर जोर्ज गिरियसन ने अपनी शोरा आफाक तस्नीफ लिंगुस्टिक सर्वे आफ इंडिया में इन जबानों को सिस्टर लैंग्वेजिस के तोर पर एक ही जिल्द में शामिल किया है जो जिल्ड आर्ट्स हिसा अवल है इस किताब का मैं सिंधी तर्जमा कर चुकी हूँ जो के सिंधी लैंग्विज अथारिटी ने प्रिंट किया है और इसका अर्दू तर्जमा Academy of Letters के पास पिछले 10 साल से पड़ा हुआ है जो के वो लोग शाया नहीं कर रहे हैं जब के मुझसे वो फखर जमा साब ने ली थी अब जब के हिंद को और पंजाबी जबानों के स्क्रिप्ट्स राइज हो चके हैं तो इस किताब को भी आना चाहिए दरसल वादिय सिंद की ये तमाम जबाने अपने मुकामी मिजाज और हमसाया जबानों के या हमला आवरों की जबानों के असरात के बावजूद कई मुझतरका अनासिर जाहर करती है जिसकी वज़ा गालबन ये है कि इन सब की मा बोली यानी मदर लेंग्विज या पैरेंट लेंग्विज कोई एक ही जबान रही होगी और ये बात ग्रियरसन ने भी मानी है और हमारे सिंद के मैंने सब के हवाले दिये हैं मगर मैं यहाँ पढ़ूंगी नहीं इसलिए कि आप वक्त की कमी है लेकिन जब तक इंडस इसक्रिप्ट ना पढ़ा जाए तब तक हम हत्मी तोर पे यह नहीं कह सकते कि वो जबान किस खांदान से तालुक रखती है रखती थी अगर्चे यह जबान आरियन असल के लोगों की आमद से कबल की जबान थी मगर ग्रियरसन समेथ कई दूसरे लोगों ने उसे इंडो आरियन जबान कहा है यानि हिंद आरियाई और यह जबान क्या प्रोटो आरियन थी धरावडी यानि ड्रैविजियन थी धरावडों से पहले की प्रोटो ड्रैविजियन थी या इस दौर की कोई प्रोटो प्राकिर्ट थी ये बात सिर्फ और सिर्फ इंडस इस्क्रिप्ट पढ़े जाने के बादी तैह हो सकती है मगर ये बात तैह है कि ये जुबान या जुबाने कहीं बाहर से नहीं आई और उनका खमीर इसी धर्ती इसी वादिय सिंध की सरजमीन में तयार हुआ है और उसकी जड़े उसी धर्ती में बुख्ता गड़ी हुई है और मुझे खुशी है के सिंध पंजाब और गंधारा खितों के अक्सर उलमा इस बात पर मतफ़िक हैं सिंदी जबान के माहरीन में डॉक्टर गुलाम अली अलाना और सिराजलहक मेमन इस नजरे के हामी हैं इसके अलावा डॉक्टर मेहर अब्दलहक जनाब शफकत तन्वीर मिर्जा डॉक्टर रफीक मुगल डॉक्टर अमजद हुसेन जनाब खातर घजनवी की तस्नीफों के मुटाले से ये पता चलता है कि ये तमाम हजराद भी इस नजरे को मानते हैं फिर इसके बाद कुछ हवाले हैं जो मैं यहां अकोट नहीं करूंगी अब आईए ऐसे चन्द अनासिर पर रोशनी डालते हैं जो इन तमाम जबानों में कॉमन है नमबर वन परसनल प्रोनाउंस या शक्सी जमायत इनको देखिए तमाम हिंदुस्तान से अलग हमारी इन जबानों में जमीर मुत्तकल्म या फिर्स परसन प्रोनाउंस के लिए मैं मां असी असी असा बोला जाता है जबके और जगा आप देखेंगे तो हम या दूसरे ऐसे अलफाज होंगे असी असा नहीं होंगे जमीर हाजर के लिए तू, तुसी, तुसा या सिंदी में तमी तमा है जबके यहां भी यह थाबित होता है कि सीन से हे तबदील हो गई है प्रोनॉमिनल सफिक्स यानी जमीरी निशानिया इस मकसद के लिए मैंने ग्रियर्सन के किताब से एक जमला निकाला है जो मैं दोहराती हूँ, जमीर गायब के लिए एक जमला है उस वेले होश आयस इसमें स्राइकी, लहंदा और हिंद को में उसने यह मिसाल दी है इसी को सिंदी में अगर तर्जमा किया जाए या सिंदी में बोला जाए तो हम कहेंगे उन वेले होश आयस अब देखिए कोई भी फर्क नहीं है आयस में सीन का इस्तेमाल उसी तरह है जमीर गायब के लिए आयस सीन का मतलब उसको दूसरा प्लूरल में है दान्द दिठासी ये उसने हिंको की मिसाल दी है जो के सिंदी में होगी दान्द डिठोसी ये यानिए बेल को देखा दान्द डिठासी मतकल्म के लिए ये ये फ़स्ट पर्सन प्रोनाउन के लिए है उसनु मारियुम यानि उसको मारा इसे सिंदी में केंगे नंके मारियुम और स्रैकी में केंगे उसकू مारियुम तो इसमें भी mean जो इस्तिमाल हो रहा है आखर में ये भी Peronominal Suffix है इसी तरह बहुत सारी मिसाले में नह यहाँ पर लिक्स है second person pronoun में e की निशानी आखर में होती है कें माराई और इससला कहें किसने मारा है तो सिंदी में कहेंगे कें माराई, बिल्कुल वहाँ पे थोड़ा सा हे कम है, कहें कहते हैं, सिंदी में कहें कहते हैं, बाकी मार्याई सेम है, किसनू मार्याई, इसको कहेंगे, कहेंखे मार्याई, तो इसमें भी बहुत ममासलत पाई जाती है, फिर एक खुसूसियत और है, यानि डबल जमीरी निशानिया, मिसाल के तौर मारसाउंस यानि मैं उसको मारूंगा इसमें दो दो जमीरी निशानिया हैं सिंधी में कहेंगे मारीं दो साएं मारसाउंस मारीं दो साएं दो जमीरी निशानिया हैं सिंधी सरायकी के अलावा लहंदा के मुक्तलिफ लहजों और हिंद को में भी कहीं कहीं ऐसी मकसूस आवाज जिनको इंप्लोसिफ कहते हैं मुझे भाई साबिर साब से पता चला कि इतनी हिंद्कों में वो आवाजे नहीं है जैसे बढ़ गर यह सराइकी में अलबता है मैं कुछ अलफाज पढ़ती हूं मिसालत और सिंदी में सराइकी में बहू कहते हैं अभी एक साब पढ़ रहे थे उसी वक्त मुझे इलफ सुनाई दिया बहूं जो हो सकता है कि पंजाबी और हिंद्कों में बहूं हो जाता होगा लेकिन बाल मैंने सुना यहां पर किसी को कहते हुए इसको बाल बाल बच्चा जैसे कहते हैं सिंदी में बार यह एक इंप्लोसिफ साउंड है हिक जाने हिक जाने या हिक जाने जाने में सिंदी में सिराइकी में यह की आवाज निकालते हैं जो भी इसी किसम की आवाज है फिर एक हिक देहाडे अब यह हिंद्कों में डेहाडे हो सकता है हिक देहाडे या हिक देहाडे सिंदी में बिल्कुल इसी तरह कहेंगे हिक देह जाड़े, डाड़ा या डाड़ा, ये भी सिंदी में लफ मौझूद है, इसको हम सिंदी में डे के साथ कहते हैं, डाड़ा, सिराइकी में भी मेरा ख्याल है इसी तरह कहते हैं, एक और लफ है, साउंड है, ये की है, साउंड है सिंदी में बोली जाती है, जो कि सिराइकी में जैसे वन्ज, वन्ज जाने को कहते हैं, हिंद को में भी मैंने सुना, वन्ज मगर महां पे जीम को थोड़ा सा वाजे करते हैं, जबके सराइकी और सिंदी में ने की आवाज है, ने की आवाज तो सिंदी, सराइकी, पंजाबी हिंद को सब में है, जैसे पानी, वन वगरा चंगा या चंगा इसके आलावा इन तमाम जबानों में आजाद के नाम माँबाब भाई भेन और रिश्टिदारों के नाम और कई सिफाद नंडा, वडा, केडा, जेडा और इस तरह के बहुत सारे अलफाज ऐसे हैं जो इन तमाम जबानों में कामन है आखर में मैं बाबा फरीद के दो अशार का सिंधी तर्जमा पेश करती हूँ आप देखिए जबानों में कितनी मुमासलत है हम सिंधी में इनको डोहीडा कहते हैं मेरे ख्याल है यहां भी डोहीडा या डोहीडा लफस जो है इतना सब समझते हैं फरीदा जेजाना तिल थोरडे संभल बुक भरी जेजाना शो नंडड़ा थोड़ा मान करी इसके सिंधी में तर्जमा इस तरह होगा फरीदा जेजानी तिर थोरड़ा संभाले बुक भरी जेजानी मालक नंड़ड़ा थोरो मान करी आप देखिए इसमें सिर्फ एक या दो लफ्स का फर्क हुआ बाकी वही है दूसरा है जामे लगानी तामे डुख विहाजिया जुरां सबोई दी कारन सच मापरी सिंदी में होगा जामू लगोनी तामू डुख विहाजिया जुरां सबोई दी कारन सचे मूपरी इसमें भी एक या दो लफ्स फरक हैं बाकि बिल्कुल सेम है आखर में जनाब साबर हुसेन इमदाद का एक हिंको शेर और उसका तर्जमा भी देखिए दुख समेट कर इस धर्ती दे वंडा सुखते नचांगावां खाली पेट दी खातर लोको पेरां दे विच जांजर पावां सिंदी में होगा नुख समेटे हिन धर्ती जा वंडिया सुखई नचांगावां खाली पेट जे खातर लोको पेरन में जांजर पाया तो अब साबित हुआ कि इस वादिय सिंद की तमाम जबाने सिस्टर लेंग्वेजिज है और हमें इन में तावन को बढ़ाना चाहिए शुक्रिया बहुत बहुत